दोस्तों, रशिया और यूक्रेन के लड़ाई को लेकर कुछ दिन पहले जहां पे इंडिया और फ्रांस के बीच में थोड़ा दूरी आ गया था और एक तरीके से दोनों देशों के बीच में डिप्लोमेटिक तनातनी हो गया था, तो अभी दोस्तों ये जो रशिया और यूक्रेन का लड़ाई है ये एक तरीके से अमेरिका और चाइना के बीच में लड़ाई जैसे सिचुएशन क्रिएट कर रहा है। दोस्तों, चाइना की तरफ से हाल ही में एक ऐसा डिसीजन लिया गया जिसके बाद अमेरिका अभी चुप नहीं रह पाया और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि अमेरिका के द्वारा नतीजे भुगतने का धमकी चाइना को दे दिया गया। बेसिकली दोस्तों, बताया जा रहा है कि चाइना यूक्रेन और रशिया के इस लड़ाई को वेस्ट के खिलाफ एक प्रॉक्सी के रूप में इस्तेमाल करना चाहता है और इसी कारण ये भी रिपोर्ट आ रहा है कि चाइना रशिया को हथियार देके मदद करने के लिए इंटरेस्टेड है, या फिर कह सकते हैं कि चाइना के अंदर इन बातों को लेकर भी चर्चा किया जा रहा है कि कैसे रशिया को लीथल हथियारों का सप्लाई किया जाए। और दोस्तों, इस खबर का बाहर आने के तुरंत बाद ही अमेरिका के तरफ से भी इसे लेकर प्रतिक्रिया आया। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी एंटनी ब्लिंकन के तरफ से एक तरीके से चाइना को इस मामले को लेकर धमकी दिया गया और ये बताया गया है कि दोनों देशों के रिश्ते के बीच में ऐसा डिसीजन या फिर ऐसे काम दरार लाएगा और इसका एक नतीजा होगा। हालांकि दोस्तों, देखा जाए तो मैं किसी भी तरीके से चाइना के ऐसे बातों को समर्थन नहीं देता हूं, लेकिन अगर देखा जाए तो अमेरिका की तरफ से जो प्रतिक्रिया आया है उसमें भी काफी हद तक दोगलापन है, क्योंकि रशिया और यूक्रेन के इस लड़ाई में अमेरिका जैसे देश और इवन कई सारे वेस्टर्न देशों के तरफ से लगातार यूक्रेन को हथियार सप्लाई करके रशिया को नुकसान पहुंचाने का जहां पे प्रयास किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ अगर कोई देश रशिया को हथियार सप्लाई करने का बात कर रहा है तो अमेरिका उसे धमकी दे रहा है। और यही बात साबित करता है कि अमेरिका अपने स्वार्थ को लेकर कितना दोगला हो सकता है। दोस्तों, मिस्टर एंटनी ब्लिंकन फिलहाल जी ट्वेंटी के फॉरेन मिनिस्ट्री के बैठक के लिए भारत भी आए थे, जहां पे उनका मुलाकात भारत के external affair minister doctor S Jaishankar के साथ भी हुआ। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि इस मुलाकात के दरमियान कई सारे ग्लोबल इशू को लेकर भी चर्चा हुआ। हालांकि इसके अलावा जी ट्वेंटी के फॉरेन मिनिस्ट्री के मीटिंग के साइडलाइन पे डॉक्टर जयशंकर के अलावा मिस्टर ब्लिंकन का मुलाकात रशिया के फॉरेन मिनिस्टर सर्गे लवरोव के साथ भी हुआ और रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि यहाँ पे भी इन मुद्दों को लेकर चर्चा हुआ है। हालांकि दोस्तों, फिलहाल अगर देखा जाए तो रशिया और यूक्रेन के जो लड़ाई है उसका डिप्लोमेटिक अखाड़ा भारत बना हुआ है, क्योंकि साल 2023 असल में भारत के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण साल है, क्योंकि इस दरमियान भारत को खाली जी ट्वेंटी जैसे देशों के नेतृत्व करने का ही मौका नहीं मिला है, बल्कि भारत इस दरमियान एससीओ का भी प्रेसिडेंटशिप लिया है, जिसमें कि चाइना और रशिया दोनों ही देश शामिल है। और ऊपर से अगर देखा जाए तो क्वाड के भी मीटिंग का जिम्मेदारी भारत को ही दिया गया है। ऐसे में दोस्तों, ये सभी मीटिंग में सभी देशों का इरादा यही है कि यूक्रेन और रशिया के मुद्दे को चर्चा किया जाए। एक तरफ जहां पे इस मुद्दे को उठाने को लेकर चाइना और रशिया एक तरफ है और चाइना और रशिया नहीं चाहता है कि इस मुद्दे को यहाँ पे उठाया जाए, तो वहीं पे दूसरी तरफ वेस्टर्न देश मतलब फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देश एक तरफ है और ये देश चाहता है कि इस मुद्दे को उठाने के साथ साथ भारत की तरफ से रशिया के खिलाफ बयान भी दिया जाए और रशिया के द्वारा जो यूक्रेन के ऊपर हमला किया गया है उसका निंदा भी किया जाए। पर यहाँ पे भारत चाहता है कि इन सभी चीजों को दरकिनार करते हुए केवल मात्र ग्लोबल डेवलपमेंट का ही चर्चा किया जाए और रशिया और यूक्रेन के ये जो लड़ाई है, इसे लड़ाई ना कह के एक तरीके से झड़प का नाम दिया जाए। पर दोस्तों, इन सभी मुद्दों को लेकर सभी देश जहाँ पे एकमत नहीं हो रहा है तो वहीं पे इससे जी ट्वेंटी के मीटिंग के ऊपर असर पड़ रहा है। और आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि कुछ देशों के तरफ से अपने भारत के साथ डिप्लोमेटिक रिश्ते का इस्तेमाल करके भारत को एक तरीके से ब्लैकमेल करने का भी प्रयास किया गया था, लेकिन उनमें उन्हें सफलता नहीं मिला और भारत ब्लैकमेल होने से बेटर मुद्दों को दूर रखना ही पसंद करता है। ऐसे में दोस्तों, अमेरिका के द्वारा चाइना के डिसीजन को लेके जो धमकी दिया गया है, ये यूक्रेन और रशिया के लड़ाई को और एक तरफ लेके जा सकता है, क्योंकि ये लड़ाई अब तक दो तरफा था, मतलब एक तरफ जहां पे वेस्टर्न ब्लॉक था और एक तरफ केवल मात्र रशिया था, तो वहीं पे ये लड़ाई अब तीन मुखी हो सकता है, जिसमें अगर चाइना अमेरिका का विरोधिता करते हुए रशिया के संपूर्ण समर्थन में आ जाता है और लिथल हथियारों का सप्लाई रशिया को शुरू कर देता है, तो रशिया को यूक्रेन के लड़ाई में जो झटके मिल रहा था वो झटके शायद ना मिले। पर दोस्तों, मेरा यहाँ पे मानना यह है कि चाइना बिना मतलब का तो कोई काम नहीं करेगा। चाइना इसके लिए रशिया से भारी भरकम पैसा लेगा और दोस्तों फिलहाल रशिया इस कंडीशन में नहीं है कि चाइना को हथियारों के बदले में इतना पैसा दे सके, जबकि दूसरी तरफ चाइना अपने विस्तारवादी रणनीति को भी बढ़ाना चाहता है। और दोस्तों इसीलिए मेरा मानना यह है कि हथियारों के बदले में अगर रशिया की तरफ से पैसा देना संभव नहीं हो पाता है तो चाइना अन्य माध्यम से फायदा हासिल करेगा, जिनमें रशियन ऑयल फील्ड के ऊपर चाइना अपना प्रभाव भी डालना डालने का प्रयास करेगा। इवन रशिया के जो अन्य हथियारों के टेक्नोलॉजीज है उसे भी हासिल करने का प्रयास कर सकता है। ऐसे में दोस्तों ये भारत के लिए भी एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बनेगा, क्योंकि अगर रशिया को चाइना अपने संपूर्ण रूप से कंट्रोल में ला पाया तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि भारत और रशिया का जो रिश्ता है उसमें भी दरार आएगा। और दोस्तों इस दरमियान अगर चाइना को काउंटर करने के लिए भारत वेस्टर्न देशों के साथ हो जाता है तो ये दरार और बढ़ेगा और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि भारत के जो सबसे क्लोज तरीन एलाई है मतलब रशिया, ये भारत से दूर हो सकता है। हालांकि चाइना इसे लेके लगातार प्रयास कर रहा है और बीते कुछ सालों में चाइना कई बार प्रयास कर चुका है कि भारत और रशिया के बीच में दरार लाया जाए, पर इसमें चाइना को सफलता नहीं मिला है। लेकिन यूक्रेन और रशिया का ये लड़ाई चाइना के लिए अपने इस मंसूबे को अंजाम देने का एक सुनहरा मौका है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि चाइना क्या फ्री पॉकेट में रशिया को हथियार देने जा रहा है या फिर हथियार के बदले में रशिया के कुछ रिसोर्सेज के ऊपर कब्जा करने जा रहा है? कमेंट करके जरूर बताइए। और दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।